नमस्कार एवरीवन, वेलकुम तो माई चैनल दगीकी योगिन, मेरा नाम वन्या है और मैं एक सर्टिफाइद अश्टांगा योगा ट्रेनर हूँ, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही सिंपल पॉस्चर की जिसका नाम है माला आसन, also called as the garland pose, ये एक बहुत ही effective पॉस्चर ह है for helping us with our hip mobility, हमारी hips की mobility को या flexibility को increase करने के लिए ये पॉस्चर बहुत ही important और effective पॉस्चर है, आएए देखते हैं इसको कैसे करना है, इसके लिए आप अपने दोनों पैरों पे इस तरीके से आजाएं, आप अपने पैरों को थोड़ा सा दूर रख सकते हैं अपनी comfort के हिसाब से ठीक है, और फिर आप अपने हाथों को जॉइन करके, जितना नीचे आप ले जा सके उतना लाएं, याद रखिए कि आपका back, आपका spine हमेशा straight होना चाहिए, round spine नहीं होना चाहिए, back को अपना straight रखे, अपने comfort के हिसाब से आप अपने पैरों को adjust कर सकते हैं, आप देखें जैसे मेरे पैर इस तरीके से बाहर की point कर रहे हैं, ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई problem नहीं है, लेकिन अपने हाथों को fold करें, अपनी back को straight रखते हुए, आप अपने हाथों को थोड़ा नीचे लाए, और फिर सामने देखें, इस posture में आप आराम से एक या दो मिनट spend करें, धीरे धीरे इस posture को feel करें, और आप पूप में हसुस होगा कि आपकी hips में एक बहुत ही अच्छा stretch, gentle stretch आपको मिल रहा है, इस posture में आप जितना ज़ादा बेर बैट सकते हैं, टी वी देखते हुए बैट सकते हैं, सब्जी कारते बेरा सकते हैं, कहाना खाते हुए फ्यपैच सकते हैं, जितना ज़ादा आप इस अच्छा लगा तो मेरे चानल सब्सक्राइब करना ना भूले नमेश्काल